तो SSC GD के लिए चक्षु प्रकाशन ने यहाँ पर सामान्य ज्ञान के लिए क्या बोला, सामान्य ज्ञान के लिए यहाँ पर अपनी पुस्तक जो है वो लॉन्च की है। सामान्य ज्ञान की पुस्तक में आप देख पाएंगे कि SSC GD के विगत वर्षों में 2024, 23, 21, 19 में जितने भी क्वेश्चंस आए थे किसी भी टॉपिक से, वो टॉपिक वाइज आपको यहाँ पर जो है वो इस बुक के अंदर आपको मिल जाएगा। पूरे क्वेश्चंस मिलेंगे और उनके अंदर जो एक्सप्लेनेशन है वो भी यहाँ पर देखने को मिलेगा। देख पाएंगे इंडियन हिस्ट्री पूरा का पूरा प्राचीन काल में जितने भी क्वेश्चंस आए थे वो सब आपको जो है वो यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे। तो पूरा पूरा जो है वो समझ में आ गया हुआ। देखो काफी प्यारी बुक है और पूरा का पूरा जो टॉपिक है वो इन्होंने यहाँ पर समझा दिया है। यहाँ पर आप देख पाएंगे कि इसके अलावा भी आप जो है इसकी बेस्ट बुक यहाँ पर ले सकते हैं। REASONING की बुक ये यहाँ पर दिखाई दे रही होगी, मैथ के लिए यहाँ पर ये बुक है आपके लिए, Hindi पूरा संपूर्ण Hindi के लिए यहाँ पर है। एंड आपको सामान्य ज्ञान मैंने आपको बता दिया, मतलब कि आपको टॉपिक वाइज पूरा चैप्टर यहां पर समझा रखा है। आप जाइए एंड अपने नजदीकी बुक स्टोर पर जाकर के या फिर आप ऑनलाइन भी इनको ऑर्डर कर सकते हैं। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। चक्षु प्रकाशन का ये पूरा COMBO PACK है SSC GD के लिए, तो आपको कहीं पर भी किसी भी अन्य सब्जेक्ट में या किसी भी टॉपिक के प्रीवियस क्वेश्चंस को इधर उधर ढूंढने की जरूरत नहीं है, आराम से आप यहां से कवर कर सकते हैं।
देखिएगा इस नोटिस के अंदर पूरी जानकारी इस वीडियो के अंदर आपको मिल जाएगा कि आपका जो you know साठ हज़ार दो सौ चौवालीस का अब RESULT कब तक आ जाएगा, साथ ही में इसका जो, अ, फिजिकल होने वाला है DV PST होगा, उसके बाद में इसका RESULT आएगा, इसके बाद MEDICAL होगा। ये सारी चीज़ें जो है वो इस नोटिस के माध्यम से आपको एकदम साफ-साफ हो जाएंगी। और देखिएगा इसी नोटिस में आगे ये लिखा हुआ है कि आपका जो TRAINING होगा, <clears throat> जो आधारभूत प्रशिक्षण होगा, वो आपको 2025 के शुरुआती मतलब जनवरी फरवरी में आपका जो, आ, TRAINING है वो एकदम जो स्टार्ट हो जाएगा। मतलब कि आपके पास में बहुत ज़्यादा समय नहीं है। ये आप नोटिस देख रहे होंगे, इससे आपको हल्का हल्का आइडिया आपको लग जाएगा। ये नोटिस आप देख पा रहे होंगे कि 25 सितंबर का ये नोटिस है और मुख्यालय की तरफ से जो है ये भेजा गया है। जितने भी पुलिस कमिश्नरेट हैं, जितने भी, अ, पुलिस कमिश्नर हैं, साथ ही में जो एसएसपी हैं एंड साथ ही में जो भी, अ, बटालियन है आपका, जो पीएसी बहानी है, जहां पर भी आपका TRAINING होने, होना है, उसको जो है ये नोटिस भेजा गया है। अब इसमें देखिएगा इसमें क्या-क्या लिखा गया है इस नोटिस के अंदर कि स्थायी अस्थायी जनपदीय, आगे देखिएगा पूरा मैं आपको रीड करके आपको बताता हूँ ताकि आपको एग्जैक्टली समझ में आ जाए। ये आप देखिएगा, देखिए स्थायी अस्थायी जनपदीय एवं पीएससी आरटीसी में आरक्षियों का आधारभूत प्रशिक्षण कराए जाने के संबंध में राजपत्रित स्तर से अधिकारियों को नोडल अधिकारी नामित किया जाना है। मतलब किसी भी बड़े काम को नोडल अधिकारी इसीलिए स-, जो है वो नामित किया जाता है ताकि उस पर वो पूरा कंट्रोल कर सके एंड उसके अधीनस्थ जितना भी स्टाफ जितने भी हैं वो सब उसको रिपोर्ट दे सकें कि काम भली भांति हुआ या फिर नहीं हुआ है। आगे आप देखिएगा कि कृपया अवगत कराना है कि 60,000 आरक्षी नागरिक पुलिस की भर्ती प्रक्रिया चल रही है। भर्ती प्रक्रिया पूर्ण होने के बाद में वर्ष 2025 के प्रारंभ में इसका आधारभूत प्रशिक्षण कराया जाना प्रस्तावित है। मतलब ये हुआ कि मीटिंग हुई और मीटिंग में डिसाइड हुआ कि ये भर्ती कब तक खत्म कर देनी है, क्योंकि आपको पता हुआ इसके बाद में 40,000 की एक और नई भर्ती यूपी सरकार को करनी है। तो इसके लिए इसका पूरा खाका तैयार कर लिया गया है और ये डिसाइड कर लिया गया है कि जनवरी में आपका TRAINING जो है वो स्टार्ट हो जाएगा।
आगे आप देखिएगा रिक्रूट आरक्षियों को प्रशिक्षण संस्थानों और निम्नलिखित स्थायी अस्थायी जनपदीय एवं पीएसी आरटीसी में आधारभूत प्रशिक्षण कराया जाना प्रस्तावित है। अब आप देख पाएंगे ये यहाँ पर जितने भी स्थायी अस्थायी जो आरटीसी पीटीसी बनी हुई है उन सब का जो डिटेल है वो यहाँ पर दे रखा है। एंड अस्थायी जनपदीय आरटीसी जैसा कि आपको पता वो आगरा है, साथ ही में अपना सहारनपुर भी है, संत कबीर नगर है। अब मतलब आप जानते हैं ना, मतलब अस्थायी जनपदीय आरटीसी का इस्तेमाल बहुत कम देखने को मिला है पहली बार, मतलब इस बार आपको पहली बार बहुत ज़्यादा देखने को मिला है। इसका मतलब एकदम साफ है कि यानी कि देखिए जितने भी विद्यार्थी आएंगे, जितने भी TRAINING के लिए आएंगे, ऑलमोस्ट उन सभी का एक साथ होने, होना है, ठीक है ना। तो इसलिए एकदम फिटनेस आप तैयार रहना। अब इसके बाद में आपका अगला सवाल होगा कि भैया ये बता दो इसका जो RESULT है वो कब तक आ जाएगा। देखो भाई RESULT मैं क्लियर कर दूं आपको कि जैसे देखिए अक्टूबर चालू हो गया है, अब आप देख पाएंगे कि जैसे ही इसका रिवाइज्ड आंसर किया आएगा वैसे ही आपको इसका RESULT देखने को मिल जाएगा। Is that clear? इसके बाद में आपको पता होगा कि इसके बाद में DV PST भैया कब तक हो जाएगा। देखिए DV PST अगर देखिएगा अक्टूबर, मतलब आप देख लीजिएगा कि आराम से 10 से 15 अक्टूबर के आराम तक, मतलब 10 अक्टूबर तक आपका जो RESULT है वो एकदम अनाउंस हो जाएगा। इसके बाद में अगली प्रक्रिया होगी DV PST, मतलब आप ये मान के चलिएगा कि अक्टूबर और नवंबर के फर्स्ट वीक में आप DV PST अपना देख पाएंगे। DV PST complete हो जाएगा, पूरा नवंबर महीना निकल जाएगा, मतलब कि आपका फिजिकल पूरा का पूरा खत्म हो जाएगा। इसके बाद में आपका नेक्स्ट मंथ बच जाएगा दिसंबर, और दिसंबर में कार्रवाई होगी आपकी MEDICAL की, ठीक है। तो MEDICAL जो शुरुआत होगा वो दिसंबर में हो जाएगा, और MEDICAL के लिए ज़्यादा समय नहीं लगता है, आराम से 4-5 दिन के अंदर, 10 दिन के अंदर, मोस्ट ज़्यादा से ज़्यादा 10 दिन, 10 दिन के अंदर वो डी आपका जो MEDICAL है वो ख़त्म हो जाएगा। मतलब कि आप दिसंबर तक एकदम जो है पूरा आपका लिस्ट तैयार हो जाएगा कि इतने विद्यार्थी MEDICAL में फिट हुए हैं और इनको जो है TRAINING के लिए भेजना है। तो आप ये देख लीजिएगा मतलब कितना जल्दी भर्ती प्रक्रिया होने वाला है, और इसीलिए आप सभी जो है वो फिजिकल की ध्यान तैयारी अच्छे से कर लीजिएगा। काफ़ी विद्यार्थी मेरे दोस्त ऐसे होंगे जिनका फिजिकल अच्छा नहीं होगा, बेसिकली क्या है वो अभी भी तैयारी कर रहे हैं, लेकिन मतलब 4800 मीटर छोड़िए, 5 किलोमीटर की तैयारी कर रहे हैं, लेकिन साथ ही में लेकिन उन, उनका जो टाइमिंग है वो 27-28 मिनट आ रहा है। ऐसे आप, आप में से बहुत मेरे साथी होंगे जिनका 27-28 मिनट आ रहा है, लेकिन आप याद रखना कि ये बहुत मतलब बहुत इंपॉर्टेंट पल है यार। एक बार मेहनत करना है, मतलब आप सम-, देखो आप रोजाना प्रैक्टिस करेंगे सुबह शाम, आपका स्पीड जो है ना, जो आपका जो टाइमिंग है इतना जा रहा है वो सब कम हो जाए, रिड्यूस हो जाएगा। मैंने पहली बार जो दौड़, दौड़ स्टार्ट किया था इसके पुलिस के लिए, तो देख लीजिएगा मेरा टाइमिंग जो था वो 31 मिनट था, मतलब 30-31 था, उसका स्क्रीनशॉट भी है मेरे पास में। लेकिन बाद में धीरे धीरे करते रहे, धीरे धीरे करते रहे, तो 27-28 आया, और फिर अचानक से जो है वो फिर वो 24, मतलब 23 24 25। लेकिन जब मेरा फाइनल जब, अ, रनिंग हुआ तो उस पर जो टाइमिंग था वो 24:59 का टाइमिंग था, मतलब एक सेकंड से बच गया था। तो वैसे ही अगर आपका थोड़ा सा कमज़ोर है तो आप रोज़ाना प्रैक्टिस करो, मेहनत करो यार। आप जानते हैं ना कि आपके पेरेंट्स कितना ज़्यादा उम्मीद आपसे लगाए हुए हैं, और गांव ग्राम समाज में यार ये सबसे बड़ी इज्जत होती है कि आपका नंबर सिर्फ एग्ज़ाम ही पास करने से लगता है कि नौकरी लग गया, तो बहुत बड़ा वैल्यू होता है यार।
कभी भी आप देखो, कभी भी जहाँ पंचायत हो रही हो, कभी भी चार लोग बैठे हो ना, आपके द्वार पर आकर के खाट पर बैठे हो, तो आप ये फील करेंगे कि जहाँ पर बात आपकी नौकरी की चलती है ना कि यार हमारे बच्चे का नंबर आ गया, उसका आ गया, यार उसका नहीं आया, समझ रहे हैं, बड़ा प्राउड फील होता है। गाँव में इसकी बहुत बड़ी वैल्यू होती है, पैसे वालों के लिए कोई बड़ी कीमत नहीं है पुलिस की, समझते ना, लगता है कि कांस्टेबल है, लेकिन यार ग्राम समाज के अंदर ऐसा लगता है कि हमारा बेटा डीएम हो गया, समझ रहे हैं, कप्तान हो गया। तो इसीलिए मैं आपसे कह रहा हूँ कि फिजिकल का विशेष ध्यान रखना मेरे साथी। और इसके अलावा एक नोटिस और आया है, वो अभी भी आया है, तो जैसे ये खत्म हो जाएगा वीडियो, उसके बाद में अगला जो वीडियो जो नोटिस आया है वो एक्चुअल में वो जो नोटिस है वो आपका जितना भी सेंटर जो बना हुआ है ना, उस पर जो लेटर आया है, है ना, जो TRAINING कराने, जो सॉरी वो DV PST कराने के लिए, वो नोटिस मैं अगला वीडियो में आपको दिखा दूँ। चलिएगा, अपना ध्यान रखिएगा, मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो के साथ। वीडियो को देखने के लिए वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you. बहुत जल्दी मैं आपको उस नोटिस के साथ में आपको दिखाऊंगा कि देख सकते हैं आपके DV PST के लिए फिजिकल के लिए कौन कौन सा सेंटर डिसाइड हुआ और उस सेंटर पर जो किस तरह का नोटिस जो है वो आना स्टार्ट हो गया है, मतलब कार्रवाई एकदम चालू है, आप तैयार हो जाइएगा। ठीक है, चलिए, thank you.